आपका स्वागत है आई नजर डालते हैं एक बार हिड्लाइंग्स पर देश में फिर से बावन हजार से जादा नए मामले एक दिन में 803 मरीजों की मौथ रूजगार के अभाव में दो तिहाई मजदूर वापस शहर लोटना चाहते हैं सर्वे नीपी 2020 कितनी राश्ट्रिय कितनी विदेशी कितनी बाजार हो केंदी स्वास्त मंताले दोरा आज मंगलवार चार अगस्त की सुबह आठ बजे जारी ताजा आकरों के नों साथ पिछले 24 गनटों में कुर्णा के बावन हजार पचास नए मामले सामने आए इसके अलावा देश भर में कुर्णा से 803 मरीजों की मौत हो गई साथ इसी बीच कुर्णा से पिड़िट 44,306 मरीजों को ठीक भी किया जा चुक है देश भर में अब कुर्णा वारिश से संक्रमित मरीजों की संख्या 18,55,745 हो गई है स्वास्त मंत्रला की ताज़जारी जानकारी के अनुसार अभी तक 6.6.30 यानी 12,30,509 मरीजों को ठीक किया जा चुक है लेकिन संक्रमित के कारण अभी तक 38,938 मरीजों की मौत हो चुक है इसी के साथ देश में कुल सक्रिय मामनों की संक्या बढ़कर 5,86,298 हो गई है ICMR द्वारा आज 4 अगस को जारी आतनों के अनुसार अब तक कुल 2,08,64,750 सैंपल की जांच की गई जिन में से 6,67,892 सैंपल की जांच बीचे 24 गंटों में ही हुई है आइए बढ़ते हैं अब दूसरी ख़बर की तरफ केंड और राज सरकारों के रोजगार मुहया कराने संबंधी तमाम दावों के बीच हकीकत यह है कि कुर्णा महमारी की मार से शहर छोड़कर अपने गाउं लोटे प्रवासी मजदूर अब दोबारा वापस शहर लोटना चाह रहें एक सर्वे रिपोर्ट के मुताबिक वापस चले गए प्रवासी कामगारों में से करीब दो तिहाई गाउं में कौशल आधारित रोजगार के अभाव में या तो शहरों को लोट चुके हैं अथ्वा लोटना चाहते हैं सोमवार को जारी इस रिपोर्ट के नुसार 29 फीसदी मजदूर अब तक शहर वापस आ चुके हैं जबकि 45 फीसदी आने की तैयारी में है अधिनन्द में कहा गया गाउं में कौशल आधारित रोजगार के अभाव की बात सामने आई हैं जिसके चलते अपने घरों को लोटे करीब 2 तिहाई प्रवासी या तो शहर में वापस आ गये हैं या वह आना चाहते हैं रिपोर्ट में यह भी पता चला कि जो प्रवासी शहर लोटे हैं उनमें से 80 फीसदी से अधिक को गाउं में मजदूरी का काम मिला जो दिखाता है कि ग्रामिर इलाकों में कौशल आहरित रोजगार की कमी है एक 24 अधिक प्रवासी श्रमिक अभी गाउं में रोजगार की तलाश में रिपोर्ट में यह भी कहा गया कि एक 24 अधिक प्रवासी श्रमिक अभी गाउं में काम ढूण रहे हैं सरकार ने संसत, समाट और सिक्षा शास्त्रियों के बीच व्यापक चर्चा के बगार नई सिक्षा नीती का एलान कर दिया हेडलाइन्स बनते कुछ कदमों को छोड़ दें तो इस सिक्षा नीती में साक्षी की विकाश की समगर राश्रे दिश्री नजर नहीं आती है वरिष पद्रकार उर्मलेश देश की जानी वानी सिक्षा शास्त्री प्रोफेसर अनीता रामपाल से खास बातचीत कर रहे हैं आईए सुनते हो देश पहली बात अनीता जी मैं आपसे जाना चाहता हूं कि इस वक्त देश का जो शैक्षिक परिद्रिश्य है परिशनल सिनाइडियो है उसमें इस्कूल एजूकेशन सिस्टम बेहाल है बर्माद हो रहा है तो एक तरह से अनेक जगहों पर क्लैप्स के कगार पर है तो ऐसे में क्या आपको लगता है कि आप कारगर नजरिया पेश करती है 24 साल बाद जो ये शिक्षा नीती आई है और जिसको बनने में 5-6 साल लग गए कई ड्राफ्ट आए बीच में पिछले साल तो एक 500 पेज का ड्राफ्ट आया जिससे हमें और कुछ समझ बनी हमारी कि क्या दिशा ये क्या रुख है इसका अपेक्षाएं बहुत है पर पहले जब भी कोई नीती आती है वो हमेशा जायजा लेते हैं शुरू में कि पिछले कुछ सालों में किस तरह से बदलाव आए हैं और पहले की नीतियों ने कितना क्रियानवन किया है क्या संभव हुआ है क्या नए चुनौत आती थी लूज शेले हैं तो यह सब एक नीती में मिलता है जब हम नीती का अध्यान करते है इस नीती में ऐसे कुछ नहीं है इसमें तुरंत ही बहुत सठीक 20th लाइनों में शुरू में बता दिया है कि मक्सद क्या है यह वे बिजन है कि इस तरह की शिक्षा इस तरह की शं बनाएंगी कि वो देश को बदल सकें इंडिया को भारत को बदल सकें कि वो एक ग्लोबल सूपर पावर बन सकें तो यह बहुत स्पष्ट है और जैसे आपने कहा कि हमें क्या कुछ ऐसा अंदेशा मिल रहा है कि जो आज दिक्कते हैं स्कूल हजारों में बंद हुए हैं, कई राज्यों में मरज हुए हैं या जो के उनिवल्सटीस में जो हालत है हमारी बेस्ट उनिवर्स्टीस में जाहे वो जामिया है, JNU है, दिल्ली उनिवर्सटी है, हैईद्र अभाध है, वहािस तरह का आलम है तो क्या उसके प्रती कोई दिशा हमें दिखती है कि ऐसा हमें कुछ दिखता नहीं है बल्कि हमें लगता है कि जो कई कदम उठाए जा भी रहे हैं वो ही हमें बताते हैं कि आगे का परिद्रिश्य क्या होगा और ये भी हमें बताता है कि जो एक मौलिक अधिकार राइट टू एडुकेशन जो स्कूल के बच्चों के लिए पहली से आठमी या छे से चादा साल के उम्र के बच्चों के लिए जो कि 2009 में पारित हुआ था और 2010 से जिसका क्रियान्वन शुरुआ था तो 10-11 साल हो गए हैं तो उस राइट टू एडुकेशन आक्ट का केवल एक जिक्रा आता है भूमिका में पेज चार पर और उसके बाद इशारों में आता है कि उस आक्ट के अंतरगत जो बहुत बुनियादी जरूरते हैं जो कही गई हैं कि हर स्कूल में इस तरह के टीचर होंगे या इस से समझ होता नहीं होगा गुणवत्ता से समझ होता नहीं होगा या कम से कम इतने बच्चों पर एक टीचर हो कैसा स्कूल हो यह बहुत बुनियादी चीज़ें जिसके कारण वो मौलिक अधिकार बना था उसने राज्यों पर सरकारों पर नहीं छोड़ा था आर्टिकल 45 में पर उस पर नहीं बंधा हुआ हो उसकी नियत से तो उसको अब यह नीती जो है उसके साथ समझ होता कर रही है बलके उसका जिक्र नहीं करती और बार बार यह कहती है कि उसके जो बहुत उसकी बंदिशे हैं very restrictive हम उसको loosen करेंगे हम उसको खोल देंगे ताके जो बहुत सारे और players हैं, जिनको बहुत सुन्दर नाम है private शब्द कहीं नहीं यूज करते, वो ये कहते हैं कि वोई लोक उपकारी या philanthropic और यहां तक कि ये जो PPP एक शब्द है जिसके जो public private partnership के लिए इस्तेमाल होता है ये जो acronym है वो इसको भी बदल देते हैं उसको बिलाते हैं कि public philanthropic partnership तो private शब्द को बहुत ही ध्यान से इस्तेमाल नहीं किया जाता ये दिखाने के लिए कि शिक्षा जो है वो अभी भी मुनाफ़ के लिए नहीं है, not for profit जो कि सही है, यही कानून है देश का पर हम जानते हैं कि not for profit कहे कर जिस तरह से एक commercialization हुआ है जो एक व्यावसाई करन हुआ है जो मुनाफ़ शिक्षा में बहुत बड़ी मात्रा में कमाया जा रहा है वो एक पूरा market है उस market की भाषा हमें दिखती है और उस market के लिए आवान दिखता है एक बुलावा दिखता है कि और लोग भी आएं और school खोलें क्योंकि अब हम जो school खोलने की नियम है regulations है उनको बहुत हलका कर रहे है दो जगे तो बहुत सपश्ट रूप से यह कहा गया है तो ये एक चिंता की बात है बहुत चिंता की बात है क्योंकि वो ही जिनके लिए जरूरत है जो वंचित परिवार से है वंचित जग़ों से है जिनको इतने दशकों से वो गुनवत्ता वाली शिक्षा नहीं मिली जो के समविधान उनको प्रॉमिस करता था वादा करता था जिसके लिए उनके लिए ये अब उन्ही के साथ एक इस तरह का एक समझोता होगा या इस तरह का एक चलावा भी हम कह सकते हैं कि हम राइट टो एडुकेशन को तो अब हलका कर देंगे एक तरह से निकाली देंगे और दूसरी तरह से ये नहीती कहती है कि उन्हीं जो especially disadvantaged जो वंचित बच्चे हैं उनको अगर हमें तीन साल की उमर से लेके अर्ली चाइल हुड केर से लेके अठारा साल की बार्वी तक की शिक्षा को अगर हमें देना है और वैसे ही access देना है यह नहीं कि हमें एक अधिकार देना है हमें उनको वो access देना है कि हाँ वो उनके लिए उपलब्ध है तो फिर हमें यह restrictions मतलब उसके लिए हमें इसके साथ right to education के लाज समझोता करना पड़ेगा ऐसे स्पष्ट अक्षरों में स्पष्ट शब्दों में दिया है जो वास्तव में एक हमारे लिए चिंता की बात है अनिता जी दूसरा जो मेरा सवाल आपसे है जो प्रैमरी एडुकेशन पर बिल्कुल है कि जो vocational studies जो 6th class से करने का है और दूसरा जो प्रैमरी स्कूल से पहले 3 साल के 3 साल यानि 3 साल की उम्र से 6 साल की उम्र तक बच्चों को आंगनबाडी के हवाले करना या बालवाटिका के हवाले करना नजाने आंगनबाडी और बालवाटिका में जो इस टाफ होगा वो किस तरह से सिक्षित प्रसिक्षित होगा इन बच्चों के लिए इस पर आपका क्या विचार है कि तीन वर्ष बहुत होते हैं एक बच्चे की जिन्दगी में तो वो यह जो प्रावधान किया गया है इसके क्या फलितार्थ होंगे इसका क्या implication होगा इन दो विश्यों पर आपकी क्याराय है जो यह आपने अभी पूछा कि यह जो structure को बदलने की बात है कि पहले तीन साल जो early childhood care and education है जो कि ज्यादा तर आंगनवाडी में चलता है गवर्मन्ट सिस्टम में और बहुत private स्कूलों में nursery करके pre-school करके ऐसे कई तरह के प्रावधान है तो इन तीन सालों को primary school के दो स्कालों के साथ जोड़ कर उसको बुला दिया कि यह foundational literacy और numeracy का एक stage है और इसको बहुत लोगों ने सराहा के बहुत अच्छी बात है कि यह अब सरकार school education का एक हिस्सा बना रही है पर इसको भी समझने की बात है कि यह कहां तक हमें समता पूर्ण शिक्षा का माहौल दे रही है क्यूंकि आंगलवारी में जो workers हैं वो teachers नहीं है नहीं उनकी तयारी है कई तो बारवी भी नहीं पास किये हुए और उनके लिए कहां गया है कि हम एक छे महीने का online course या certificate course करा देंगे एक साल का डिप्लोमा करा देंगे बारवी नहीं की है तो एक साल का डिप्लोमा कर देंगे वो किसी भी हालत में समतुल्य नहीं है equivalent नहीं है कि हम जो एक primary के early stage में भी बच्चों के लिए खास कर अगर वो ऐसे परिवारों से हैं जहां कि उनको और भी जरूरत है कि अच्छी शिक्षा मिल सके गुणवत्ता वाली शिक्षा मिल सके और ऐसे teachers मिल सके जो कि वास्तव में उनको पूरा एक माहौल दें जिसमें कि उनका विकास हो सके और इसको सिर्फ literacy और numeracy बुला देना ये भी अपने में सवाल उठाता है क्यूंकि आठ साल के उमरे तक आप सिर्फ literacy और numeracy नहीं करते हैं वो एक उसका थोड़ा trivialize करने का तरीका है बच्चे बहुत कुछ सीखते हैं और बहुत उनकी thinking develop होती है उनकी अवधारना है उनकी concepts develop होते हैं तो जितना भी उनको एक चुनौती पूर्ण और आप ऐसा stimulating माहौल देते हैं उतने बच्चों की development हर तरह से खूब तेजी से होत तो यह भी अपने में चिंता जनक है क्योंकि अब इसमें यह कहा गया है कि जहां जहां जो educationally पिछड़े इलाके हैं यहां teachers काफी नहीं है परयात नहीं है तो वहां पर हम community से भी लोगों को लाएंगे volunteers और हम बच्चों को school के बच्चों को हम tutor बनाएंगे ताकि वो अपने साथियों को पढ़ा सकी अब यह किसी राश्ट्रिय पॉलसी में आए कि हम बच्चों से tutoring करवाएंगे और हम कहें कि हम community से कहेंगे कि आजाओ अब teacher नहीं है तो अब तुम क्योंकि क्या है पहली early childhood है पहली दूसरी primary की class है कोई भी पढ़ा सकता है यह जो है यह जो मानसिकत इसी से हटने के लिए बचने के लिए इसी से बच्चों को बचाने के लिए right to education आया था और यह अब मानसिकता धडले से आ रही है एक national mission के नाम से कि हम foundational एक mission बना रहे हैं और जो 500 पेज का ड्राफ था उसमें तो बहुत स्पश लिखा था कि हम एक remedial instructional aid एक रिया और वो ऐस इसी महिला होगी उस गाओं की जिसने schooling किया हो और उसको हम appoint करेंगे कि वो जो बच्चे पिछड रहे हैं या school छोड रहे हैं उनको दुबारा से कैसे तयार करें अब वो शब निकाल दिया क्योंकि अब छोटी हो गई है policy संक्षेप में कहा गया है पर community से engage करेंगे वो ही द पच्चे की विकास की तो फिर उसी स्टेज के साथ हम नहीं देख रहे कि कहीं बहुत गंभीरता से ये नीती हमको कोई अपनी गंभीर एक निश्टा दिखा रही है ऐसा नहीं देख रहा तो ये सोचने की बात है देखते रहे न्यूस्क्लिक दन्यवाद झाल